हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज का हमारा टॉपिक है जीवों का वर्गीकरण। हम जानेंगे कि आखिरकार जीवों का वर्गीकरण इतिहास से लेकर जो अभी 5 जगत वर्गीकरण हम पढ़ते हैं वहाँ तक ये कैसे पहुँचा, इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। जीव जगत के इतिहास का अध्ययन करने पर ज्ञात होता है कि इस ग्रह पर मतलब कि पृथ्वी पर पौधों एवं जंतुओं की उत्पत्ति मनुष्य से पहले हुई थी। बाद में मनुष्य जो कि पृथ्वी पर उपस्थित सबसे बुद्धिमान प्राणी है, इसने पौधों एवं जंतुओं का उपयोग अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु करने लगा। अतः अपनी सुविधा तथा पहचान के लिए उसने पौधे एवं जंतुओं को नाम देना प्रारंभ किया तथा बाद में उनके लक्षणों के आधार पर वर्गीकृत करना प्रारंभ किया था। जीवधारियों के वर्गीकरण का जो सबसे पहला वर्णन है वो चंदन योग्य उपनिषद है, उसमें मिलता है। इसमें जीवों के 3 समूह जीवज, अंडज एवं उभिज में वर्गीकृत किया गया है। इसके पश्चात सुश्रुत संहिता में सभी वस्तुओं को 2 समूह जंगम अर्थात चलने वाला एवं स्थावर अर्थात स्थिर, उदाहरण के लिए जैसे पौधे में वर्गीकृत किया गया है। हिप्पोक्रेट्स एवं अरस्तु ने जीवधारियों को 2 समूह जंतु एवं पादप जगत में वर्गीकृत किया था। अरस्तु ने जंतुओं को 2 श्रेणी में वर्गीकृत किया था। पहला है इनाइमा मतलब कि लाल रक्त कण वाले जंतु और दूसरा है एनाइमा मतलब कि यहाँ लाल रक्त कण रहित जंतु। इसके पश्चात थियोफ्रास्ट जो थे 370 से 285 बीसी में, इन्हें वनस्पति विज्ञान का जनक कहा गया है। उन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटेरम में 480 पौधों का उनकी प्रकृति के आधार पर 4 समूह वृक्ष, झाड़ी, छोटी झाड़ी एवं शाक में वर्गीकृत किया। यदि हम आधुनिक वर्गीकरण की बात करें तो आधुनिक वर्गीकरण की जो नींव थी उसे Carolus linious ने रखी थी 1707 से लेकर 1778 के बीच। इन्होंने अपनी पुस्तक, 2 पुस्तक थी, स्पीसीज प्लांटेरम एवं सिस्टेमा नेचुरी। इसमें इन्होंने स्पीसीज प्लांटेरम में 5900 पौधों को तथा सिस्टेमा नेचुरी में जंतुओं की 4200 प्रजातियों का वर्णन किया था। इन्होंने ही पौधों एवं जंतुओं के नामकरण की द्विनाम नामकरण पद्धति के सिद्धांतों का वर्णन किया। इन्होंने पौधों का कृत्रिम वर्गीकरण या फिर आर्टिफिशियल classification भी किया था। वर्गीकरण में बहुत ही बड़ा योगदान देने के कारण स्वीडन के इस वैज्ञानिक Carolus linious को वर्गिकी का पिता या फिर फादर ऑफ taxonomy कहा जाता है। इसके पश्चात 1969 में RH Whittaker ने विशिष्ट लक्षणों पर गहराई से विचार करते हुए समस्त जीवों को 5 जगत में श्रेणीबद्ध करते हुए 5 जगत वर्गीकरण प्रस्तुत किया। मतलब कि यहाँ पे Carolus linious ने द्विजगत वर्गीकरण दिया और इसके पश्चात विटेकर ने 5 जगत वर्गीकरण का जो प्रस्ताव है वो दिया। इन्होंने जीवों को 5 जगत में वर्गीकृत कर दिया था। विटेकर द्वारा दी गई यह प्रणाली आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली के रूप में सर्वाधिक मान्यता प्राप्त प्रणाली मानी जाती है। द्विजगत वर्गीकरण की कमियों को देखते हुए RH Whittaker ने सन 1969 में जो 5 जगत वर्गीकरण दिया उसमें इन्होंने जीवों को 5 जगत में बांटा, जिसमें पहला है मोनेरा, दूसरा है प्रोटिस्टा, तीसरा है प्लांटी या फिर पादप जगत, चौथा है कवक या फंजाई जगत और पांचवा है एनिमेलिया। चलिए अब हम इसके बारे में एक एक कर डिटेल से जानते हैं कि ये जो जगत है उनमें उन जगत के जो जीव हैं उनमें कौन कौन सी खासियत पाई जाती है। पर यहाँ पे ये जान लीजिए कि जो 5 जगत वर्गीकरण था उसमें जो विटेकर थे उन्होंने इसका जो आधार था, किस आधार पे इन जीवों को वर्गीकृत किया था। सबसे पहला था कोशिकीय संगठन, मतलब कि यहाँ जीवों को उनके जो कोशिका संगठन है, जीव या तो प्रोकैरियोटिक या फिर यूकैरियोटिक है, इस आधार पे उन्होंने देखा और वर्गीकृत किया। दूसरा है एक कोशिकीय अथवा बहुकोशिकीय दैहिक संगठन, मतलब कुछ जीव एक कोशिकीय होते हैं, एक कोशिका के होते हैं और कुछ जीव बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, इसको भी उन्होंने आधार बनाया। तीसरा है पोषण प्राप्त करने की विधियाँ, मतलब स्वपोषी अथवा विषमपोषी। चौथा है जीवन शैली। जीवन शैली में यदि देखें तो इसमें उत्पादक, उपभोक्ता तथा अपघटक आते हैं। चलिए अब देखते हैं ये जो 5 जगत वर्गीकरण है उनमें जो जीव हैं, 5 जगत हैं, उनके जो जीव हैं उनमें कौन कौन सी विशेषता पाई जाती है। यहाँ सबसे पहला हमने बताया कि पहला जो था वो है जगत मोनेरा। यदि इसके प्रमुख लक्षण की बात करें तो इसके अंतर्गत आने वाले जीव अत्यंत सूक्ष्म तथा प्रोकैरियोटिक कोशिका संरचना वाले होते हैं। यहाँ पे प्रोकैरियोटिक का मतलब होता है कि इनमें सुविकसित केंद्रक नहीं पाया जाता इनकी कोशिका में। तो यहाँ पे प्रमुख लक्षण है कि इस जो जगत है, जगत मोनेरा, उसके जो जीव हैं वो सूक्ष्म होते हैं और प्रोकैरियोटिक होते हैं, मतलब कि इनका जो केंद्रक है वो विकसित अच्छे से नहीं होता। सेकेंड है, इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है जो कि सेल्यूलोज, पेप्टिडोग्लाइकोन एवं पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। कोशिका भित्ति सबसे बाहरी लेयर होती है कोशिका की और ये इनमें पाई जाती है। इनमें सत्यनाभिक तथा कोशिका झिल्ली से कोशिका जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम तथा गोल्जी बॉडी आदि का अभाव होता है। चौथा है, इनमें पोषण कई प्रकार से होता है, या तो ये स्वपोषी होते हैं, मतलब अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं, या फिर रसायन स्वपोषी हो सकते हैं अथवा विषमपोषी हो सकते हैं। पांचवा है, ये प्रायः एक कोशिकीय जीव होते हैं, मतलब इनका जो संरचना है इनका, तो ये केवल एक ही कोशिका से बने होते हैं। इनमें नाभिक के चारों ओर नाभिकीय झिल्ली तथा नाभिक के अंदर केंद्रिका नहीं पाई जाती। देखिए, प्रोकैरियोटिक जीवों का यही विशेषता है, लक्षण है कि इनके जो नाभिक होते हैं उसमें नाभिकीय झिल्ली नहीं पाई जाती और ना ही मध्य में केंद्रिका पाई जाती है। इनका जो डीएनए होता है, अनुवांशिक पदार्थ होता है, वो नग्न होता है, अर्थात डीएनए के साथ हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाई जाती है। अतः इनके नाभिक में न्यूक्लियोइड या फिर जीनोफोर जो होता है इनका नाभिक, उसको न्यूक्लियोइड या फिर जीनोफोर कहा जाता है। इनका यदि प्रजनन देखें तो इनका प्रजनन द्विभाजन या फिर कलिकायन या फिर जिसे बडिंग कहा जाता है उसके द्वारा होता है। इनमें तंतुक एवं कशाभिका मतलब सीलिया या फिर जो फ्लैजिला होता है, इनमें सूक्ष्म नलिकाएं 9+2 विन्यास प्रदर्शित नहीं करती हैं। कुछ मोनेरा जो जगत के जो जीव हैं उनमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता पाई जाती है, मतलब वो वातावरण से नाइट्रोजन स्थिरीकरण कर सकते हैं। यदि हम इसका एग्जाम्पल देखें जगत मोनेरा का, तो इसमें आ सकते हैं blue green algae, rhizobium, bacteria. ये बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है, जो बैक्टीरिया होते हैं वो मोनेरा जगत में आते हैं। हम इसका जो बैक्टीरिया है इसको और यहाँ पे क्लासीफाई कर सकते हैं। अगर मोनेरा जगत का वर्गीकरण देखें, इसको हम बाद में देखेंगे, फिलहाल हम इतना जानते हैं कि जो मोनेरा जगत है उनमें ये सभी लक्षण पाए जाते हैं।
हमारा यहाँ पे दूसरा जगत है प्रोटिस्टा जगत। यदि हम बात करें तो प्रोटिस्टा शब्द का उपयोग सर्वप्रथम वैज्ञानिक E.H. Haeckel के द्वारा 1866 में किया गया था। अगर हम इस जगत की बात करें, जीवों की संख्या की बात करें, तो अभी तक लगभग 50,000 जातियों का पता लगाया जा चुका है, जिसमें लगभग 20,000 जातियां विलुप्त हो चुकी हैं। चलिए अब देखते हैं प्रोटिस्टा जगत के जो विशेष लक्षण हैं जीवों में वो कौन कौन से हैं। ये प्रायः एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जलीय जीव होते हैं। इनमें कोशिका भित्ति होती है या फिर नहीं भी होती। यहाँ पे दो टाइप की ये हो सकते हैं, कोशिका भित्ति सहित या फिर कोशिका भित्ति रहित। जब कोशिका भित्ति उपस्थित होती है तो वह सेल्यूलोज की बनी होती है। यदि उदाहरण की बात करें तो एक कोशिकीय शैवाल, इनमें प्रारूपिक यूकैरियोटिक कोशिकांग जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, सत्यनाभिक, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी आदि उपस्थित होते हैं। देखिए ये प्रो यूकैरियोटिक कोशिका है, इसीलिए इनमें जो सत्य केंद्रक है वो पाया जाता है और इनमें जो ये कोशिकांग है वे झिल्लियों के अंदर बंद रहते हैं और सुविकसित रहते हैं।
इनमें डीएनए हिस्टोन प्रोटीन के साथ पाया जाता है। इनमें प्रचलन हेतु सीलिया और फ्लैजिला पाया जाता है। इनमें पोषण कई विधियों से हो सकते हैं, जैसे कि प्रकाश संश्लेषण, जंतु संपोषण, मृतोपजीवी या परजीवी पोषण पाया जाता है। इनमें प्रजनन लैंगिक अथवा अलैंगिक विधि द्वारा हो सकता है। यहाँ उदाहरण यदि हम देखें प्रोटिस्टा जगत की तो अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लेना इसके प्रमुख उदाहरण हैं। अब हम चलेंगे हमारा नेक्स्ट जो जगत है, यहाँ पे हमारा नेक्स्ट जगत होगा
कवक जगत। कवकों को यहाँ पे फंगस भी कहा जाता है।
यदि हम यहाँ बात करें तो कवकों का जो अध्ययन है वो माइकोलॉजी कहलाता है और यहाँ इनकी लगभग 1 लाख प्रकार की जातियों का पता लगाया जा चुका है। यहाँ इनमें सबसे पहला जो लक्षण है वो है ये यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय जीवधारी होते हैं, मतलब इनका जो शरीर है वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, मतलब बहुकोशिकीय होते हैं, जिनमें विषमपोषी पोषण पाया जाता है। इनमें पर्णहरिम का अभाव होता है। विषमपोषी मतलब कि ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। यहाँ पे इनमें पर्णहरिम नहीं पाया जाता, इसीलिए ये अपना भोजन नहीं बना पाएंगे और भोजन के लिए दूसरे जीवों पर आश्रित रहेंगे। इनका शरीर तंतुवत होता है। इसके प्रत्येक तंतु को कवक तंतु कहा जाता है। तंतुओं के समूह को कवक जाल कहा जाता है। देखिए, एक तंतु होगा और ये एक तंतु के साथ और तंतु मिलेंगे और एक समूह के रूप में बन जाएंगे, जिसे कवक जाल कहा जाता है। इनके कवक तंतु बहुकोशिकीय या संकोशिकीय हो सकते हैं, अर्थात पट्टर रहित एवं बहुनाभिकीय होते हैं। इनकी कोशिका भित्ति फंगल, सेल्यूलोज एवं काइटिन की बनी होती है। ये विषमपोषी होते हैं। इनकी कुछ प्रजातियां परजीवी एवं कुछ प्रजातियां मृतोपजीवी होती हैं। परजीवी कवक अपने पोषक से सीधे ही भोज्य पदार्थों का अवशोषण करते हैं, जबकि मृतोपजीवी कवक पाचक एंजाइम स्रावित करते हैं और मृत जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं उसका अपघटन करके भोज्य पदार्थों को घुलनशील बनाकर उसे अवशोषित कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पे कवक का एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया है, मैं यहाँ पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे देख सकते हैं डिटेल से कि कवक होता क्या है। यहाँ पे हमारा छठवां लक्षण है, ये भोज्य पदार्थों का संग्रहण, मतलब जो भोज्य पदार्थ होता है उसको वो इकट्ठा अपने शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में एवं तेल की बूंदों के रूप में करते हैं। इनकी कोशिकाओं में लवकों का अभाव होता है। इनमें प्रजनन अलैंगिक एवं लैंगिक दोनों विधियों द्वारा होता है। अलैंगिक प्रजनन जूस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स एवं बेसिडियोस्पोर्स द्वारा होता है।
ये अपघटक के रूप में कार्य करके पदार्थों के चक्रण में सहायता करते हैं। यदि हम एग्जाम्पल देखें कवक जगत का, कवक का, तो इसमें कवक है, पहला है एगेरिकस, ईस्ट। देखिए ईस्ट जो है वो ब्रेड बनाने में हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे है पेनिसिलियम, म्यूकर, राइजोपस आदि। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट जो हमारा जगत है उसको देखेंगे। हमारा यहाँ पे नेक्स्ट जगत है चौथा जगत, पादप जगत या फिर प्लांट किंगडम। तो चलिए देखते हैं प्लांट किंगडम की जो विशेषताएं या फिर लक्षण है। यहाँ पर लगभग 3,50,000 से अधिक पादप जातियों की खोज हो चुकी है। तो यहाँ पे यदि देखें पहला लक्षण है इसमें, ये भूमि में स्थिर होते हैं। इनकी कुछ प्रजातियाँ जल में भी पाई जाती हैं। ये बहुकोशिकीय होते हैं, मतलब बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं तथा इनकी कोशिकाओं की चारों ओर बाहरी जो लेयर है कोशिका भित्ति पाई जाती है। देखिए यदि हम बात करें पादप कोशिका की, तो इसका जो प्रमुख लक्षण है कोशिका भित्ति, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये जो कोशिका भित्ति है वो सेल्यूलोज की बनी होती है। इनकी कोशिकाओं में लवक पाए जाते हैं या फिर प्लास्टिड्स पाए जाते हैं। इन लवकों में क्लोरोफिल जैसे प्रकाश संश्लेषी वर्णक पाए जाते हैं। देखिए पौधों का मुख्य लक्षण ये है कि इनमें इनकी पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है और इसी की सहायता से ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बना सकते हैं। इसी कारण ये स्वयं पोषी होते हैं, अतः इन्हें उत्पादक भी कहा जाता है। ये बहुकोशिकीय होते हैं तथा यूकैरियोटिक कोशिका संरचना वाले होते हैं। इस समूह के अंतर्गत आने वाले कुछ पौधे विषमपोषी भी होते हैं, मतलब कि दूसरे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। उदाहरण के लिए आप जानते ही होंगे अमरबेल या फिर घटपर्णी। यहाँ पे एक कीटभक्षी पौधा है जो कि दूसरे जीवों से अपनी कुछ जो पोषक तत्व हैं उसे प्राप्त करते हैं। इनमें भोज्य पदार्थ प्रायः स्टार्च के रूप में संग्रहित किया जाता है। इनमें प्रजनन अलैंगिक एवं लैंगिक दोनों विधियों में होता है। उदाहरण सभी शैवालें, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, अनावृत बीजी एवं आवृत बीजी पादप पादप जगत के उदाहरण हैं। अब हम नेक्स्ट हमारा जो जगत है वो देखेंगे। हमारा यहाँ पे पांचवा जगत है जंतु जगत या फिर एनिमल किंगडम। यहाँ पे यदि हम बात करें जंतु जगत की तो यहाँ 12 लाख जंतुओं को शामिल किया जा चुका है जंतु जगत के अंदर, और आज भी नई नई जो प्रजातियाँ हैं वो धीरे धीरे प्राप्त हो रही हैं। इस जगत के अंतर्गत आने वाले सभी बहुकोशिकीय जीवों को मेटाजोअन कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं इनके जो प्रमुख लक्षण हैं वो कौन कौन से हैं। जंतु जगत के अंतर्गत सम्मिलित सभी जंतु होते हैं वो बहुकोशिकीय एवं यूकैरियोटिक कोशिका संरचना वाले होते हैं। इनमें क्लोरोफिल अनुपस्थित होता है, अतः ये विषमपोषी होते हैं, अर्थात ये अपना जो भोजन है वो स्वयं नहीं बना सकते और दूसरों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इनकी कोशिकाओं में कोशिका भित्ति का अभाव होता है। देखिए पादप जो पादप कोशिका था उसकी बाहरी लेयर में कोशिका भित्ति पाई जा रही थी, परंतु यहाँ जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। तो जो जंतु जगत है उसका बहुत बड़ा लक्षण ये है कि इनमें इनकी जो कोशिकाओं हैं उसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। ये भोजन को निगल कर खाते हैं, अर्थात इनमें प्राणी संपोषण पाया जाता है या फिर होलोजोइक न्यूट्रिशन पाया जाता है। इनमें गतिशीलता एवं प्रचलन पाया जाता है, मतलब कि ये गतिशील हो सकते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान जा सकते हैं। इनमें उत्तेजनशीलता पाई जाती है। संवेदनाओं को ग्रहण करने हेतु इनमें इनके शरीर में तंत्रिका तंत्र, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है जंतु जगत का, पाया जाता है। इनमें प्रजनन प्रायः लैंगिक विधि या फिर सेक्सुअल मेथड द्वारा होता है। उत्सर्जन हेतु इनमें विशिष्ट प्रकार का उत्सर्जन तंत्र पाया जाता है। इनमें भोज्य पदार्थों का जो संग्रहण है वो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। तो ये थे। यदि हम इसका उदाहरण देखें तो मनुष्य, घोड़ा, खरगोश, बंदर, चमगादड़, ऊंट, गिरगिट, ये सब इसके प्रमुख लक्षण है। वैसे तो यदि सॉरी एग्जाम्पल है, वैसे तो यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल होंगे जो बताने में संभव नहीं है, परंतु यहाँ पे फिलहाल ये सब एग्जाम्पल हो गए इसके। दोस्तों ये थे 5 जगत वर्गीकरण जिसको मैंने समझाया यहाँ पे, और शायद आपको ये समझ भी आ गया होगा अच्छे से। तो यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप मेरे सारे वीडियो देख पाएँ। Thank you for watching.